हेलो भाइयों, इस वीडियो के अंदर अपने यहाँ पर बात करेंगे जो आज के दिन यहाँ पर दूसरा मैच होगा यहाँ पर सेंट लूसिया T10 blast का, जो खेला जाएगा यहाँ पर GICB और यहाँ पर SCL के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी दूंगा, बस आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो जो है लास्ट तक वॉच करना है, आपको एक एक चीज यहाँ पर क्लियर हो जाएगी। तो भाइयों ये जो मुकाबला है ना स्टार्ट होगा रात में 12 बजे, मैच नंबर 2 होने वाला है। मैच जो है सेम वेन्यू पर खेला जाएगा, तो वेन्यू में आपको कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा। सबसे पहले भाइयों अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा कमेंट सेक्शन में भी पहले कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत ही आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन होना जरूरी है क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट सारी की सारी यहीं पर आने वाली है। पिच रिपोर्ट की बात करूं तो जैसा कि मैंने आपको पहले मैच में बताया, कोई ज्यादा बात करने वाली चीज है नहीं। बैलेंस सरफेस यहाँ पर रहता है और यहाँ पर एवरेज स्कोर 80 से 90 के बीच में यहाँ पर जनरली बनता है, ये चीज आप ध्यान में रख के चलिएगा। अब देखो पहले बात कर लेंगे SCL की टीम की क्या प्लेइंग इलेवन रह सकती है, क्या इनका बैटिंग ऑर्डर रह सकता है। तो इनकी तरफ से मोस्ट लाइकली ओपन करेंगे जॉनसन चार्ल्स अगर अवेलेबल रहते हैं, उनके साथ में आएंगे मैलकोलम मोनोरस, जवारी गैब्रियल, जालन चंदलेर, वेड कोलोविस, यहाँ से वेंदले इंग्लिश, कैंसली पोल, डेनली बैप्टिस्ट, यहाँ से बोल्टन सेयर्स, कोडी फोंटेनिल और उनके अलावा थियो एडवर्ड। तो ये इनकी टीम का मोस्ट लाइकली प्लेइंग इलेवन रहेगा विद बैटिंग ऑर्डर। अब यहाँ पर ना इन सभी प्लेयर्स के इसी बैटिंग ऑर्डर के साथ में अपन स्टैट्स भी देख लेंगे, जिससे अपन को सारी चीजें यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। अब इनकी तरफ से ओपन कौन करेगा? ओपन करेंगे जॉनसन चार्ल्स और मेलकम मोनोरस। जॉनसन चार्ल्स का रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, बयालीस टी टेन में एक हजार इक्यावन रन, तीस का एवरेज है, बहुत तगड़े प्लेयर है, अगर खेलते हैं तो सीधे टीम में रहेंगे। मेलकोलम मोनरस है, बारह टी टेन में दो सौ छह, अट्ठाईस का एवरेज, छह विकेट है, नौ ओवर डाल के मेन काम इनका बैटिंग है। रिसेंट फॉर्म ग्यारह एक दस पैंतीस दस है, थोड़ा सा कंसिस्टेंट कम रहता है। जेवेरी गब्रियल है, ये जो है बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट देगा। चौदह टी टेन में दो सौ बावन रन, छह विकेट है, छब्बीस ओवर डाल के। रिसेंट फॉर्म उनसठ जीरो विकेट, पैंसठ एक विकेट, सत्रह एक विकेट, सोलह जीरो विकेट है, बहुत बढ़िया फॉर्म है। जयालन चंदलेर है, नौ टी टेन में तिरपन रन, रिसेंट फॉर्म तीन चौदह नौ बैटिंग नौ बैटिंग, कुछ खास फॉर्म है नहीं। वेड क्लोविस है, इसके नाम सत्रह टी टेन में सड़सठ रन, रिसेंट फॉर्म आठ छह नौ बैटिंग नौ बैटिंग जीरो है। वेंडले इंग्लिश है, सोलह टी टेन में अड़सठ रन, तीन विकेट है, चार ओवर डाल के बॉलिंग करवाता है, लेकिन बहुत कम बॉलिंग करवाता है। रिसेंट फॉर्म चार जीरो विकेट, जीरो एक विकेट, जीरो दो विकेट, जीरो विकेट, नौ बैटिंग है। तो यहां से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन है? इंपॉर्टेंट प्लेयर है जॉनसन चार्ल्स है, यहाँ से मेलकोलम मोनोरस है, जेवेरी गब्रियल है। इनके अलावा वेंडले इंग्लिश ऐसा प्लेयर है जिसको आप रख सकते हो, लेकिन मैं अभी के लिए इसको टीम में नहीं रखने वाला हूं, ये चीज आप ध्यान में रख के चलिएगा। नेक्स्ट जो प्लेयर इनके प्लेइंग इलेवन के, उनकी अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो यहाँ पर कैंसली पोल है, इसके नाम अगर आप देखोगे यहाँ पे तो नो टी टेन के अंदर सत्तर रन आठ विकेट है नौ ओवर डाल के, मतलब बॉलिंग करवाता है लेकिन बहुत कम बॉलिंग करवाता है। रिसेंट फॉर्म नो बैटिंग इकतीस दो विकेट अठारह दो विकेट जीरो तीन विकेट है। डेनियल बैप्टिस्ट है छह टी टेन में चार विकेट है बारह ओवर डाल के। रिसेंट फॉर्म जीरो विकेट एक विकेट एक विकेट एक विकेट और एक विकेट है। यहाँ से बोल्टन सेयर्स है दो टी टेन में एक विकेट है, रिसेंट फॉर्म एक विकेट और जीरो विकेट है। कोडी फॉन्टेनिल दो मैच में तीन रन, रिसेंट फॉर्म तीन और नो बैटिंग है। थियो एडवर्ड है, इसके नाम अगर आप देखोगे तीन टी टेन में सात रन जीरो विकेट है, रिसेंट फॉर्म कुछ खास इसका है नहीं। तो यहां से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन है? इंपॉर्टेंट प्लेयर है यहाँ से कैंसली पोल है और डेनियल बैप्टिस्ट है। बाकी बोल्टन सेयर्स को अगर आप चाहो तो रख सकते हो, अदरवाइज आप इनको ड्रॉप भी कर सकते हो। अब देख लेते हैं इनके बेंच के प्लेयर्स के स्टेट्स और स्टार्टिंग डेथ ओवर्स। तो बेंच पर जो इनके प्लेयर हैं उनमें से यहाँ पर एक ही प्लेयर के स्टेट्स हैं, कोलिनस कैलेंडर के, जिसके नाम छह टी टेन में एक सौ चौदह रन दो विकेट है और रिसेंट फॉर्म चौंतीस जीरो विकेट छब्बीस जीरो विकेट पांच एक विकेट उनतीस एक विकेट है। खेलेगा तो इंपॉर्टेंट रह सकता है। बाकी जो तीन चार प्लेयर हैं इनके स्टैट्स अवेलेबल नहीं है। स्टार्टिंग ओवर डालते हैं Bolton Sayers, T Edward, death में आएंगे जवेरी गैब्रियल और कैंसिल पोल यहाँ पर डेथ के अंदर मोस्ट लाइकली बॉलिंग करवाने चाहिए। अब यहाँ पर देख लेंगे दूसरी टीम की प्लेइंग इलेवन और उनका बैटिंग ऑर्डर। तो GICB की जो टीम है ना, इनकी तरफ से अगर आप देखोगे, इनकी तरफ से मोस्ट लाइकली ओपन करेंगे जिदाने आर्थुर, फिर आएंगे यहाँ से नोइली लियो, यहाँ से मुर्गरन सोलूटे, यहाँ से तारिक एडवर्ड, जार्ड गुडमैन, यहाँ से Dominic Augusti, Ryan Goodman, Darwin Ford, यहाँ से जिंदले सीरलर, ट्रेंट बेलफोन और यहाँ से इजिया जोन्स। तो ये इनकी टीम का मोस्ट लाइकली प्लेइंग इलेवन रह सकता है विद बैटिंग ऑर्डर। अब यहाँ पर इन सभी प्लेयर्स के इसी बैटिंग ऑर्डर के साथ में अपन स्टैट्स भी देख लेंगे, जिससे अपन को सारी चीजें यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। ओपन कौन करेगा? ओपन यहाँ से मोस्ट लाइकली करेंगे जेड आर्थुर और नोइली लियो। जेड आर्थुर के नाम चार मैच में छप्पन है, रिसेंट फॉर्म नो बैटिंग पंद्रह इकतालीस है, मतलब जब इसको ऊपर बैटिंग मिली है इसने अच्छा किया है। नोइली लियो के नाम चौबीस मैच में दो सौ निन्यानवे, लेकिन रिसेंट फॉर्म बहुत गंदा है, जीरो दो नौ जीरो जीरो है। यहाँ से मुर्गरन सोलूटे हैं जो कि बहुत अच्छे प्लेयर हैं, इसके नाम तेरह टी टेन में एक सौ अट्ठावन रन आठ विकेट है, इक्कीस ओवर डाल के, रिसेंट फॉर्म अठारह जीरो विकेट चार दो विकेट एक जीरो विकेट अठारह जीरो विकेट है। टेरिक एडवर्ड है, इसके नाम अगर आप देखोगे तेरह टी टेन में उनसठ रन छह विकेट है, सत्ताईस ओवर डाल के, अच्छा ऑलराउंडर प्लेयर है ये। रिसेंट फॉर्म तेरह जीरो विकेट जीरो विकेट पांच दो विकेट ग्यारह एक विकेट और एक विकेट है। जार्ड गुडमैन है, बारह टी टेन में चौरासी रन है, रिसेंट फॉर्म देखोगे पंद्रह एक दो सत्रह पांच है। डोमिनिक ओगोस्ती यहाँ पर टी ट्वेंटी खेला है, टी टेन नहीं खेला है, चार टी ट्वेंटी में इसके नाम पंचानवे रन तेईस का एवरेज है। यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन है? एक तो जेड आर्थुर को आप रख सकते हो, इनके अलावा मुर्गन है, यहाँ से तारिक एडवर्ड है, बाकी मेरे को उतना कोई खास प्लेयर यहाँ पर लगा नहीं। नेक्स्ट जो प्लेयर इनके प्लेइंग इलेवन के, उनकी अगर बात करूं मैं यहाँ पे, तो आएंगे यहाँ से रयान गुडमैन, इसके नाम चार मैच में बीस रन है, रिसेंट फॉर्म देख सकते हो आप बीस जीरो नो बैटिंग नो बैटिंग है। यहाँ से डेरविन फोर्ड है, लिमिटेड ओवर क्रिकेट के, इसने अपने क्लब के लिए पांच मैच खेले उसमें पांच विकेट है और टी ट्वेंटी के भी चार मैच में एक विकेट है, मतलब थोड़ी बहुत बॉलिंग करवा सकता है अगर खेलता है तो। यहाँ से जिंदले सिरिले है, चार टी टेन में दो विकेट है, रिसेंट फॉर्म जीरो विकेट एक विकेट जीरो विकेट एक विकेट है।
ट्रेंट बेलफोन है, टी ट्वेंटी के पांच मैच में तीन विकेट है और इजाई जोन्स है जिसके नाम ओडीडी के एक मैच में जीरो विकेट है। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन रहेगा, एक तो जिंदले सिरिल है, इसके अलावा अगर एक को रखना चाहो तो आप डी फोर्ड को रख सकते हो, बाकी कोई उतना खास प्लेयर यहाँ पर नहीं है। अब देख लेंगे इनके बेंच के प्लेयर्स के स्टेट्स और स्टार्टिंग डेथ ओवर्स। तो ये इनके बेंच के प्लेयर्स के स्टेट्स हैं, आप देख सकते हो यहाँ पर जेसन सीमोन है, इसके नाम लिमिटेड ओवर में पांच मैच में दो सौ इकतीस है। ली जोन है, टी ट्वेंटी के पांच मैच में चौवालीस चार विकेट है, मतलब बॉलिंग बहुत अच्छी करता है ये। यहाँ से टायरल चिकोट है, ग्यारह टी ट्वेंटी में दो सौ छह रन तेरह विकेट इसके नाम है और बाकी जो प्लेयर है उसके रिकॉर्ड नहीं है। स्टार्टिंग ओवर डालते हैं T Edward J Cyril, death में आते हैं मुर्गरन और यहाँ से टी एडवर्ड डेथ के अंदर बॉलिंग करवाते हैं। एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट, चलेंगे डेमो टीम की तरफ। उससे पहले टेलीग्राम चैनल से जुड़ना जरूरी है। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ दिया हुआ है। डेमो टीम में अगर आप देखोगे तो फिलहाल के लिए विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने जॉनसन चार्ल्स को रखा है, जबकि बैटिंग सेक्शन से मैंने रखा है एम मोनोरस, जेड आर्थुर, डब्ल्यू कोलोविस, यहाँ से जेड गोब्रियल, एम सोलुटे, यहाँ से केंसली पॉल, तारकी Edward, D Baptist, B Sayers, J Cyril है, captain Z Gabriel, X Gabriel और यहाँ से एम सोलुटे मेरे वीसी है। लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम मिलेगी टेलीग्राम पे, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।